जहां जन्मत फेल हो जाता है, जहां संख्या बल नहीं आता है, जहां सत्ता हत्याना मूल मंत्र बन जाता है, वहां बीजेपी का ओप्रेशन लोटस आता है जीते बगएर सत्ता हत्याने का मूल मंत्र है ओप्रेशन लोटस छै सालों में आठ राज्यों में बीजेपी ने चलाया ओप्रेशन लोटस चार राज्यों में मिली कम्याबी, तीन बार बीजेपी ने मुखी खाई, इस बार महाराश्ट्रा में भी आकर सरकार गिराई महराष्ट्रा में एकनात सिंदे की बगावत के बाद अब महराष्ट्रा की महाविकास अगारी सरकार गिर गई लेकिन महराष्ट्रा में सीव सैनको की बगावत के बीच बीजेपी के ऑपरेशन लोटस का जिक्र बार बार आता है तो आखिर क्या है बीजेपी का ओप्रेशन लोटस और इसका महाराष्टरा की सियासत से क्या कुछ तालोक है इसे समझेने की जरूरत है ओप्रेशन लोटस बीजेपी की उस स्ट्रेटजी के लिए गढ़ा गया सब्द है जिसमें सीटें पूरी नहोने के बावजूद पार्टी सरकार बनाने की कोशिस करती है पिछले छह साल के दौरान साथ राज्यों में बीजेपी ने उप्रेशन लोटस चलाया इसमें चार बार बीजेपी को सफलता मिली जबकि तीन बार बीजेपी को मात खानी पड़ी आठ्वा राज इस बार महाराष्टरा बना है भले ही बीजेपी का ओपरेशन लोटस साथ में से तीन बारास फल रहा बावजूद इसके चार बार बीजेपी बिना बहुत के सत्ता पाने में कामियाब रही और इस कामियाबी के पीछे की वजे बीजेपी के चानक कहे जाने वाले अमित साह है अमित साह के पास बीजेपी के नेताओं की एक बड़ी टीम है अलग-अलग राज्यों के लिए अमित साह अपने अलग-अलग सातिर से पैसलारों की निउक्ति करते हैं उन्हें उप्रेशन लोटस को कामियाब बनाने का जिम्मा सौपते हैं अतीत में अगर जाएं तो बीजेपी के ऑप्रेशन लोटस की सुरवात 2016 में हुई जब बीजेपी ने उत्तरा खंड में 18 मार्च 2016 को पूर्व सीयम बीजेप बहुगरा समेत कांग्रेश के नोव विधायकों को तोड़ कर सरकार बनाने की कोशिस की थी लेकिन उसमें बीजेपी अस्फल होई और आखिरकार हरी जरावत बहुत परिक्षण में कामियाब हुए यानि आप्रेशन लोटस का पहला प्रेयोग अस्फल रहा उसके बाद बीजेपी ने ओपरेशन लोटस का प्रेयोग अरुनाचल और गोवा में किया जो बेहदी सफल रहा बीजेपी ने ओपरेशन लोटस का एक और बड़ा प्रेयोग 2019 में महाराष्ट्रा में किया बीजेपी सिउसेना के गड़बंधन को इसपष्ट बहुत मिला था बीजेपी को 105 और सिउसेना को 56 सीटे मिली थी वहें NCP को 54 और कांग्रेश को 44 सीटे लेकिन CM पत को लेकर सिउसेना और बीजेपी के बीच बिवाद हो गया और सिउसेना बीजेपी से अलग हो गई उसके बाद सियुसेना ने NCP और कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार बनाने की घोशना की लेकिन अचानक 23 नॉवंबर 2019 को देवेंद्र फढ़नवीश ने CM के रूप में सपत ले ली उनके साथ अजीत पवार ने भी डिपी CM की सपत ली नाटक 72 घंटे चला फ्लोर टेस्ट से पहले देवेंद्र फढ़नवीश को इस्तिफा देना पड़ा और उधव ठाकरे मुखमंत्री बने यानि महाराष्ट्रा में आउप्रेसन लोटस का प्रयोग असफल रहा बीजेपी ने उसके बाद करनाटका में कुमार स्वामी को सत्ता से वेदखल कर युदरप्पा को सरकार बनाने में कामियाबी हासिल की उसके बाद बीजेपी ने राजिस्थान में भी यही प्रयोग दोहराने की कोशिस की लेकिन उसमें बीजेपी असफल रही और प्रेसन लोटस का सबसे बड़ा और सबसे सफल प्रयोग बीजेपी का मद्ध प्रदेश में हुआ जहां कमलनात की सरकार गिरा कर बीजेपी ने सिराज चौहान की सरकार बनाने में कामियाभी हासिल की और इसमें कांग्रेस के नेता जयोत्रादित सिंधिया की बड़ी भून का रही बाद में जयोत्रादित सिंधिया बीजेपी में आकर के अब केंद्रवे मंत्री है एक बार महराश्टरा में मुग की खाने के बाद बीजेपी अब फूक फूक कर कदम रख रही है बीजेपी इस बार एक नाथ सिंदे की बगावत के बाद अब तक अपना मुन नहीं खोला है थिलहाल बीजेपी वेट अब वाच की स्थिती में हैं लेकिन जिस तरह से एक नाथ सिंदे के साथ 40 से ज़्यादा बिधायकों की बगावत हुई है उसमें सीधे तोर पर समझा जा कि महाराश्ट्रा में अभ उधाव सरकार का पतन मुख मंत्री आवाज से उधाव ठाक्रे今 अपना सामान भी समेट लिया और अब मात्तोस्री में दुबारा सिप्ठ होने जा रहे है website उधाव ठाक्रे अब मुख मंत्री नहीं रहे हुए आश् ni restraint के लिए महाराश्ट्रा से प्रेमिर तिवारी करे भूब